राज्यसभा चुनाव के नतीजे घोषित हो गए हैं, लेकिन Haryana में एक सीट पर मुकाबला बेहद रोमांचक रहा। यहां पर नतीजे की घोषणा हुई रात को करीब 2 बजे के आसपास। हालांकि Congress के पास संख्या बल पूरा था, उसके पास Haryana में 31 विधायक भी हैं और जीतने के लिए भी 31 विधायकों की आवश्यकता थी। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि Congress की ओर से उम्मीदवार बने अजय माकन को हार का सामना करना पड़ा। देखिए ये रिपोर्ट।
राज्यसभा चुनाव में Haryana में BJP और Congress के बीच सुपर हॉट मुकाबला देखने को मिला। यहां राज्यसभा की 2 सीटों के लिए 3 दावेदार मैदान में थे। इनमें से एक सीट BJP की पक्की ही थी, दूसरी सीट के लिए खींचतान देर रात तक होती रही। लेकिन रात करीब 2 बजे नतीजे आखिरकार घोषित हुए और दूसरी सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार Kartikeya Sharma Congress उम्मीदवार अजय माकन को शिकस्त देने में कामयाब रहे। रात 2 बजे Haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने ट्वीट कर इसकी जानकारी साझा की। इस चुनाव में मुकाबला बेहद रोमांचक रहा। संख्या बल में मजबूत रही सत्तारूढ़ BJP अपनी एक सीट निकालने में कामयाब रही। पेंच फंसा हुआ था Congress के लिए, जिसके लिए संकट खड़ा किया कुलदीप बिश्नोई ने, जिन्हें राहुल गांधी का करीबी भी कहा जाता है। उनके बगावती तेवर पार्टी को इस चुनाव में बेहद भारी पड़े। नतीजतन Congress का कद्दावर चेहरा माने जाने वाले अजय माकन चुनाव हार गए। इस संबंध में आधिकारिक जानकारी साझा करते हुए रिटर्निंग ऑफिसर RK Nandal ने बताया, BJP उम्मीदवार कृष्णलाल पंवार को इस चुनाव में 36 वोट हासिल हुए और उन्हें विजयी घोषित किया गया, जबकि BJP जेजेपी समर्थित Kartikeya शर्मा को पहली वरीयता के 23 वोट मिले थे, जिन्हें 6.6 उनके लिए BJP की ओर से ट्रांसफर हुए, जिससे Kartikeya शर्मा के पास संख्या 29.6 की हो गई। उनके मुकाबले में Congress उम्मीदवार रहे अजय माकन को 29 वोट ही हासिल हुए और इस तरह वे हार और जीत का नजदीकी मुकाबला चूक गए। आपको बता दें कि Haryana में 90 विधायकों में से वोट 89 ने ही डाला। निर्दलीय विधायक बलराज कुंडू इस मतदान में शामिल ही नहीं हुए, जबकि चुनाव आयोग ने Congress के एक वोट को रद्द कर दिया था। इस तरह से कुल वोट जिनकी गणना हुई वो थे 88 वोट। Kartikeya शर्मा को BJP जेजेपी गठबंधन से मिले समर्थन से कुल 27 वोट हासिल हुए थे। ऐसे में उन्हें जीत के लिए 3 और वोटों की जरूरत थी। इस बीच Congress के पास संख्या बल तो पूरा था, लेकिन उसके लिए नाराज कुलदीप बिश्नोई ने परेशानी बढ़ा दी। इस चुनाव में स्पष्ट जीत के लिए 31 वोटों की जरूरत थी और कमाल बात यह थी कि Congress के पास Haryana में विधायकों का संख्या बल 31 ही है। ऐसे में कुलदीप बिश्नोई की नाराजगी और Congress का एक वोट रद्द हो जाना Kartikeya शर्मा के लिए संजीवनी साबित हुआ।
इसे लेकर देर रात तक ड्रामा चलता रहा। पहली बार गणना हुई तो Congress ने खुशी में ऐलान कर दिया कि उनके उम्मीदवार अजय माकन की जीत हो गई, जबकि दूसरी बार गणना में निर्दलीय उम्मीदवार Kartikeya शर्मा को विजयी घोषित कर दिया गया। आपको बताते चलें कि Kartikeya Sharma Haryana Congress के वरिष्ठ चेहरे कुलदीप शर्मा के दामाद भी हैं। इस जीत पर Haryana के मुख्यमंत्री ने भी खुशी जाहिर की।
बहुत ही ये प्रसन्नता का विषय है हमारे लिए कि जो इस बार की Haryana प्रांत से 2 राज्यसभा की सीटें रिक्त हुई थी और जिनका चुनाव अभी, अब तो ये कल कहेंगे कि कल 10 तारीख को हुआ था, आज 11 तारीख हो गई है। मैं ऐसे सब विधायकों का जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट श्री कृष्ण पंवार जी और हमारे <clears throat> independent candidate Shri Kartikeya Sharma ji, इन दोनों को चुना है और सफलता दिलाई है, ऐसे सभी विधायकों को मैं हृदय से धन्यवाद देता हूं।
आपको बता दें कि Haryana में पहले भी एक बार कुछ ऐसा ही हो चुका है, जब एक वोट गलत स्याही वाले पेन से पड़ जाने पर BJP समर्थित निर्दलीय उम्मीदवार सुभाष चंद्रा विजयी रहे थे। आपको बता दें कि अब तक Haryana से राज्यसभा सांसद रहे सुभाष चंद्रा का कार्यकाल अब खत्म हो चुका है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।